नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे YouTube channel exam machine में। आज हम पढ़ेंगे मध्य प्रदेश का गठन। आज से हम नए लेक्चर स्टार्ट करने वाले हैं MP police constable के लिए। तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि मैं डेली एक वीडियो डालूं, आप सभी का सिलेबस मेरे साथ भी कंप्लीट हो। चलिए मध्य प्रदेश के गठन के पहले हम थोड़ा सा स्ट्रक्चर समझ लेते हैं, मध्य प्रदेश का फिजिकल स्ट्रक्चर, कि कौन सा जिला कहाँ पर है और कौन सा जिला किस बाउंड्री को टच कर रहा है। ठीक है, थोड़ा सा मैप के द्वारा हम थोड़ा समझ लेंगे। ये थोड़ा सा बेसिक स्ट्रक्चर है, शुरुआती है, तो थोड़ा सा इसका आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा जब आप मध्य प्रदेश का गठन या कोई भी चैप्टर पढ़ेंगे मध्य प्रदेश का। ठीक है, ये कुछ इस प्रकार हमारा मध्य प्रदेश का मैप है। अब हम यहाँ पर जिले एक ट्रिक से याद करेंगे। यहाँ पर एक हल्की सी हम एक ट्रिक का यूज़ करेंगे जिससे आपको आसानी से जिले याद रहेंगे। हम पहले जिले बाउंड्री वाले पढ़ेंगे, ना कि ऐसे ही इधर से पढ़ लिया, इधर से पढ़ लिया, ऊपर से पढ़ लिया, ऐसे नहीं। बाउंड्री वाले पढ़ेंगे। फिर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर जो कर्क रेखा गुजरती है मध्य प्रदेश से, उसमें जिले जो आते हैं वो बीच में डालेंगे। तीन चार जिले बचेंगे तो वो हम ऐसे याद कर लेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये देखिए, यहाँ पर यहाँ पर आता है हमारा भिंड, ये एरिया है भिंड, और यहाँ पर आता है हमारा श्योपुर, बीच में है मुरैना, यहाँ पर है ग्वालियर, शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ जगह कम होने के कारण। यहाँ पर आपका दतिया, ठीक है, ये है आपका शिवपुरी। यहाँ पर ये जो शिवपुरी, शिवपुरी हुआ दो में डिवाइड। अब यहाँ से शिवपुरी दो में डिवाइड हो गया आपका अशोकनगर और गुना। ये आपका गुना, ये आपका अशोकनगर। ठीक है, अशोकनगर के बाद में आप थोड़ा सा यहाँ पर लगभग अशोकनगर के बाद में यहाँ पर सागर, सागर के बाद में यहाँ पर पहले आता था एक जिला आता था यहाँ पर टीकमगढ़, बल्कि अब यहाँ पर एक और बन गया है टीकमगढ़ से अलग, निमाड़ी। ठीक है, टीकमगढ़ के बाद आएगा आपका यहाँ पर छतरपुर। हम्म छतरपुर के बाद आएगा यहाँ पर पन्ना, पन्ना के बाद है आपका सतना, और यहाँ पर एक रीवा, रीवा के बाद आता है सीधी सिंगरौली। तो ये जरूर याद रखिए आप, सीधी
सीधी जो है वो छत्तीसगढ़ की सीमा से टच होता है, ना कि यू पी की सीमा से।
बट सीधी थोड़ा सा अलग है। और यह है आपका सिंगरौली, सिंग सिंगरौली। भिंड, मुरैना, श्योपुर, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी। शिवपुरी के बाद दो डिवाइड हुए, गुना, अशोकनगर। अशोकनगर के बाद सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली। ये आपको इस लिंक में याद करना है। मुझे ये इसलिए याद है क्योंकि मैंने यहाँ पर ट्रेनिंग की है ग्वालियर में, मुझे यहाँ का नॉलेज है आसपास का। यहाँ पर रीवा और पन्ना से कुछ हमारे दोस्त थे ट्रेनिंग सेंटर में, मुझे यहाँ का भी याद है। सीधी सिंगरौली मुझे मैप से पहले याद था क्योंकि ये हल्का हल्का सिंग जैसा निकलता है इधर, ये जो निकल रहा है यहाँ पर, ये ये मैं दूसरे पेन से बताता हूँ आपको, ये हल्का हल्का निकल रहा है नीचे, अलग सिंग जैसा लग रहा है, तो सीधी सिंगरौली मैंने ऐसे याद किया है इसको, यहाँ सीधी सिंगरौली। ठीक है, अब ये जो पट्टी है, ये जो पट्टी है ये थोड़ी सी मुझे कंफ्यूजन करने वाली है। यहाँ पर ना कोई मेरा दोस्त रहता है और ना मैंने कहीं कभी गया हूँ मैं इधर। यहाँ पर शहडोल, यहाँ पर है आपका अनूपपुर, यहाँ पर है आपका डिंडोरी, यहाँ पर है आपका ये जो झुका हुआ है नीचे इलाका, ये है बालाघाट। ठीक है, बालाघाट के बाद आपका आता है यहाँ पर इस बाउंड्री पे सिवनी, सिवनी, यहाँ पर है आपका छिंदवाड़ा। ठीक है, समझ में नहीं आया तो आप थोड़ा सा वीडियो को पॉज करके थोड़ा देख लीजिए। और ये जो नीचे वाला इलाका है थोड़ा सा नीचे नीचे, ये है बैतूल, बैतूल, बैतूल के बाद आपका आएगा हरदा, ये हल्का सा यहाँ पर हरदा। यहाँ पर आएगा खंडवा, जिसको हम बोलते हैं पूर्वी निमाड़, पूर्व की तरफ है, पश्चिम की तरफ पश्चिमी निमाड़, ये पूर्व की तरफ है, ठीक है। राइट हैंड साइड पे पूर्व और इधर पश्चिम, तो आपका यहाँ पर आएगा खंडवा। तो समय इसको हम क्या बोल सकते हैं और पूर्वी निमाड़, पूर्वी निमाड़। दिख रहा है आपको स्पष्ट। एक जिला नीचे यहाँ पर और है, वो है बुरहानपुर, ठीक है। खंडवा के जस्ट पास में है यहाँ पर खरगोन, पश्चिमी निमाड़ जिसको हम बोलते हैं। इस प्रकार से हम जिले याद करेंगे तो बहुत आसानी से हमें जिले याद हो जाएंगे। एक बार देख लेते हैं हम। ये पूरा जो रेड से हमें एक लिंक में याद करना है, ये जो पूरा है हमें दूसरे लिंक में याद करना है, इसलिए मैंने पेन चेंज करके लिखा है। मुरैना, भिंड, श्योपुर, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली। आ, कुछ कारणवश पता नहीं वीडियो क्यों रुक गई थी। आ, मैंने यहाँ से यहाँ तक मैप बना दिया। झाबुआ के बाद मैंने बताया था रतलाम, मंदसौर, नीमच और आगर मालवा, राजगढ़, ठीक है। इतने जिले मैंने बना दिए, पता नहीं <laughs> वीडियो कैसे होगी। अब यहाँ से आगे देखते हैं हम। अब यहाँ से आगे देखिए आप, ये हमारे बाउंड्री के जिले कंप्लीट हो गए, ठीक है। एक बार इनको आप थोड़ा सा रिपीट कर लीजिए। भिंड, मुरैना, श्योपुर, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर। ये आपको इतना स्ट्रक्चर याद कर लिए, भिंड, मुरैना, श्योपुर, ग्वालियर, दतिया, शिवपुरी, गुना, अशोकनगर, ठीक है। आ, मेरा एक दोस्त है जिसने ग्वालियर का दतिया ट्रांसफर करा है, दोनों पास पास में, ये समझ में आ रहा है। शिवपुरी के बाद दो डिवाइड हुए, गुना, अशोकनगर, अशोकनगर के बाद सागर, टीकमगढ़, निवाड़ी, छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली। ये एक, एक ट्यून में याद हो रहा है। छतरपुर, पन्ना, सतना, रीवा, सीधी, सिंगरौली हो रहा है एक ट्यून में याद। अब यहाँ से शहडोल, ये थोड़ा सा मेरे लिए थोड़ा टफ पड़ रहा है। शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, बालाघाट, बालाघाट तक ठीक है। फिर सिंधवी, सिवनी, छिंदवाड़ा, बैतूल, हरदा, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, बड़वानी, अलीराजपुर, झाबुआ, रतलाम, मंदसौर, नीमच, ठीक है। आगर मालवा, राजगढ़ और गुना। अब यहाँ से मैं आपको एक तरीका बताऊंगा, तो सब वीडियो को पॉज करके मैं बताऊंगा एक तरीका आपको। अब हमने अभी वो ज़िले देख लिए जो एमपी के बाउंड्री के हैं, इससे हमें बहुत कुछ आपको थोड़ा डाउट क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ से मैं एक चीज़ आपको और बता बता रहा हूँ, एमपी के वो ज़िले जहाँ से कर्क रेखा गुजरती है, ठीक है, कर्क रेखा गुजरने वाले एमपी के जिले। इससे आपको अंदर के जो बीच के जो मैप में जो बीच में जिले वो आपको याद रह जाएंगे। एक ट्रिक है जो मैंने पढ़ी थी पहले, आ, वो आप देख लीजिए। इसको एक दोहे की तरह उन्होंने याद करवाया था हमें। रउआ राशि भंवरा सा, ठीक है, यहाँ से अलग दम जब कटनी उमरा सा, ठीक है। अब यहाँ से आप थोड़ा सा देखिए कि ये दोहे में मतलब किस प्रकार आप थोड़ा सा समझेंगे। र से आपका रतलाम, ठीक है, चौदह जिलों से होकर गुजर गुजरती है वो मैं बता दूंगा। रतलाम, उ से उज्जैन और आ से आगर मालवा, ठीक है। अब राज से राजगढ़, रउआ राशि, सी से सीहोर। चलिए अब यहाँ से आपका भंवरा, रउआ राशि भंवरा, भंवरा मतलब भोपाल, ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे आपको मध्य प्रदेश के सभी जिले। और भोपाल के बाद आपका जस्ट बाद आता है विदिशा, और रा से रायसेन, ठीक है, और सा से आपका सागर, ठीक है। अब यहाँ से इसके बाद में आप देखिए दूसरा दोहे, दोहे का दूसरा पार्ट दम। दम मतलब पूरा, मतलब दम को पूरा एक बनाया है हमने दमोह। जबलपुर, जबलपुर का जब को भी हमने पूरा जबलपुर का यूज किया है। कटनी तो एज it is है, कटनी एक स्वयं एक जिला है। दम जब कटनी, उमरा, उमरा मत उमरिया, सेकंड पार्ट इजी है, उमरिया। और शाह से आपका शहडोल। ये चौदह जिले हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, हो गए चौदह जिले। अब चौदह जिले बीचों बीच से गुजरती है मध्य प्रदेश के ये, तो चौदह जिले बीचों बीच में डाल दो, ठीक है, थोड़ा बहुत आगे पीछे हो जाए तो चलता है। र रस रतलाम, उ उ मतलब उज्जैन, उज्जैन बनाना है हमको तो उज्जैन रतलाम के आसपास ही बनेगा, तो ये हमने यहाँ बना दिया। रउआ, आ से आगर मालवा हो गया, रउआ रा, रा मतलब राजगढ़, मतलब आगर मालवा के आसपास ही यहीं पे राजगढ़ होगा वहीं पर, ठीक है। तो उज्जैन के बाद इंदौर, ये तो हमें पता है, तो यहाँ हम इंदौर लिख देते हैं।
इंदौर भी लिख दिया है हमने, बाकी लिखना नहीं था ऐसे, चलो अभी छोड़ो, इंदौर को लिख दिया। उज्जैन के बाद आगर, र उआ रा, रा मतलब राजगढ़, राजगढ़ आपका यहीं कहीं आएगा तो आप यहाँ पे राजगढ़ लिख दीजिए, ठीक है। आप इसको ऐसे बनाते जाइए अब मेरे साथ, राजगढ़ रउआ रा सी, सी मतलब सीहोर, ठीक है। तो राजगढ़ के बाद आपका आएगा यहाँ पर सीहोर, रउआ रा सी, भौ मतलब भोपाल, सीहोर के बाद आपका आएगा बीचों बीच भोपाल, भोपाल के बाद व से विदिशा, भवरा सा, सा मतलब सागर। ये लाइन से बनाते जाइए लगभग लगभग ऐसे, थोड़ा सा जगह जगह बच जाएगी भले ही, पर आप बना जाइए। दम, सागर के बाद आएगा भौरा सा, दम जब कटनी, दो तीन जिले आने तो थोड़ा सा इसको ऊपर बना देंगे दमोह का। दम जब, जब मतलब जबलपुर आपका यहाँ पर जबलपुर, और ये कटनी, कटनी, और आखिरी में आएगा उमरिया, उमरा सा। ये हो गए चौदह जिले एक लाइन में कर्क रेखा वाले। अब कुछ कुछ जिले जो बचे हैं इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट, इंदौर तो हमारा है ही सही, इंदौर, इंदौर के पास में है भैया धार, धार को हम कैसे भूल सकते हैं, ठीक है, बहुत लोग हैं धार से। अब इंदौर के पास तो भैया देवास भी है, देवास फेमस जिला है ना। अब देवास के पास सीहोर तो हो गया, ये वो गुना अशोकनगर भी हो गया। यहाँ पे और कौन सा जिला बचा है, कुछ बचा हो तो आप प्लीज़ मुझे बताइए। लगभग लगभग जिले कंप्लीट हमने कर लिए हैं। जबलपुर के पास आएगा नरसिंहपुर, नरसिंहपुर के पास रायसेन हो गया, रायसेन नहीं हुआ हमारा, रायसेन यहाँ पर हम रायसेन डाल देते हैं, ठीक है। रायसेन, होशंगाबाद भी है आपका जिला, पंचमढ़ी बहुत फेमस जगह है भैया, इसको कैसे भूल सकते हैं। सभी इम्पोर्टेंट ज़िले हो गए हैं, इम्पोर्टेंट क्या मतलब सभी ज़िले हो गए हैं, कुछ कुछ ज़िले बचे थे, नरसिंहपुर आपका, होशंगाबाद और इंदौर, ये ट्रिक से ट्रिक में नहीं आ रहे थे, ये आपको याद रखने पड़ेंगे। मेरा इस ट्रिक से पढ़ाने का मतलब ये था, आपको इसको दो तीन फायदे होंगे आपका इससे। मैंने यहाँ पे कट लगाया यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ पर राजस्थान, राजस्थान की बॉर्डर पे आ, ये ज़िले टच होते हैं, ठीक है।
इससे आपको बॉर्डर से याद करने में आपको ये फायदा हो जाएगा कि कौन से राज्य से कौन सा जिला टच होता है, ठीक है। अब यहाँ से मुरैना, श्योपुर, शिवपुरी, गुना, राजगढ़, आगरमालवा, रतलाम, मंदसौर, नीमच, इतने जिले आपके यहाँ पर टच होते हैं। कितने होगा, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और एक ये दस, झाबुआ, झाबुआ, ठीक है। टोटल दस जिले यहाँ पर राजस्थान के बॉर्डर से टच होते हैं। यहाँ पर आता है गुजरात, गुजरात में झाबुआ और अलीराजपुर, यहाँ पर आपके ओनली दो ही होंगे जिले टच होंगे। यहाँ पर नीचे है आपका महाराष्ट्र, ठीक है, यहाँ पर आपका महाराष्ट्र है। महाराष्ट्र से कितने जिले टच हो रहे हैं यहाँ पर देख लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ जिले यहाँ पर महाराष्ट्र में टच हो रहे हैं। कितने? नौ जिले, ठीक है। यहाँ पर आपका आता है छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ में कितने जिले टच हो रहे हैं देख लेते हैं। में सिंगरौली, शहडोल, अनूपपुर, डिंडोरी, बालाघाट ये टच होते हैं, ठीक है। इधर आपका आ जाता है यूपी, सबसे ज्यादा जिले टच यूपी के बॉर्डर से होते हैं, तेरह जिले, ठीक है। एक तो आपका ये इससे क्लियर हो जाएगा। अब यहाँ से आप एक चीज और देख सकते हैं, कर्क रेखा वाला मैंने आपको बता दिया, कर्क रेखा वाला मैंने आपको बता दिया, कर्क रेखा से कितने जिले होकर गुजरते हैं, चौदह जिले होकर गुजरते हैं। अब यहाँ पर मुरैना एक ऐसा जिला है जो यूपी राजस्थान दोनों को टच करता है। शिवपुरी भी ऐसा जिला है जो यूपी राजस्थान यूपी राजस्थान दोनों को टच करता है। झाबुआ राजस्थान गुजरात दोनों को टच करता है। अलीराजपुर गुजरात महाराष्ट्र दोनों को टच करता है। बालाघाट महाराष्ट्र छत्तीसगढ़ दोनों को टच करता है। सिंगरौली छत्तीसगढ़ और यूपी दोनों को टच करता है, ठीक है। एक ये चीज आपकी यहाँ से रेडी हो गई है। आ, इस प्रकार इसी प्रकार आपको इसमें ये भी दो तीन आपके डाउट मैंने यहाँ पर क्लियर कर दिए हैं। मैं आपको एक डाउट और क्लियर कर देता कि ईस्ट, यहाँ पे एक मैप बना देता हूँ मैं, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ। सबसे पूर्वी जिला मध्य प्रदेश का सबसे पूर्वी जिला ईस्ट में वो है आपका सिंगरौली, यहाँ से आपको ये भी क्लियर हो जाएगा। सबसे पश्चिमी जिला वो है आपका अलीराजपुर, यहाँ पर ये भी क्लियर हो जाएगा। और दक्षिणी जिला, सबसे दक्षिणी जिला है वो है बुरहानपुर, ठीक है, बुरहानपुर है ये भी आपका क्लियर हो जाएगा। सबसे उत्तरी जिला मुरैना है, ठीक है। बाकी सब क्लियर है।
इतना आप सभी को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। आप पहले मैप बनाना सीखिए, मैप बनाइए। और कौन, मैं यहाँ पे कुछ कुछ जगह खाली हो गई है, एक्यूरेट मैप तो मैं भी नहीं बना पाऊंगा। तो ये जब आप ज़िले भरेंगे तो कुछ जगह खाली हो जाती है, थोड़ा सा इंदौर इधर उधर आगे पीछे हो जाता है। तो आप मैप बनाइए, ज़िले उसमें भरना सीखिए, कौन सा ज़िला कहाँ पर है और कौन सा ज़िला किस राज्य को टच कर रहा है, ये आप प्रैक्टिस कीजिए। कल मैं एक दूसरा लेक्चर लेके आऊँगा, उसमें हम एमपी के गठन के बारे में थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे। चलिए ठीक है, धन्यवाद।
चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, शेयर करना ना भूलें और ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करें और लाइक भी करें मेरे वीडियोस को, ठीक है। और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो जब भी आए, जब भी मैं पोस्ट करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। ठीक है दोस्तों, नमस्कार।